तो हेलो गाइस आज की इस वीडियो में बताने वालाओंगी फेस स्मूत क्या से एच्टी क्वाइलिटी में किया जाता है तो अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो सुस्क्राइब करें ताकि आम लोग से जुरूई वीडियो एडिटिंग की मिलती रहे तो फ्रेंस वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट तो ईसने ऐस अप्लिकेशन को वें कर लेना है पर बिल्स के। आप्शन पर किलिक करें पुलिक कर लेफ कर लेफा और से टाले ना है अप न यान उसको 50 ने पॉलस अपने फॉटो कहीं साल रख सकते में फ्लिं упra 11annel classes को Accuturation को अपने photo के हिसाफ से रख लेना है रम्ठ को Six रख लेना है पलस में अपने photo के हिसाफ से भी रख सकते हैं मैं Six रख लिया हूँ तो ह हेलो बाट सिपने समसुने एडिट करचुके नियुए इन से फोटो कर लेता हैं,, Give photo गभठ है इनक बाद评 उन्हों कर लेंगे शेयर तो हमारा फोटो छेयर हो हो चुका है फोकर लेना है फोटो को फोट को open करने के बाद लॉपते लाइट वाले रत्चेटिं के लिई इनक हाइलाइट को मइनस अंडरेट कर देना है है इता फोटा है के 56 रख लेना है ऐस में फोटो की इंसाब क्लिक करके और लेक्षट कम्झेक को current Richtung देना है है इसे अपने फोटो हनुसाब से भी रख सकते हैं अचर्जेश्ट लिए किक करके औरेंज किलर को सेलेक्ट कर लेना है और रेंज वाला टूल पे किलिक करके सुस्रेशन को माइनस 36 कर देना है लिविनेंस को 36 कर देना है पलस में हीव को माइनस 4 कर देना है वाले टूल पे किलिक करके लिवनेंस को 17 कर देना है हीव को माइनस में 4 कर देना है हेलो टून पे क्लिक करके סुचरेशन माइनस अंरेट कर देना इसको भी हंडाइट माइनस करदेना है बुलू टून पे क्लिक करके सुचरेशन माइनस हंडाइट कर देनाizada कि इस पे भी 100 मैनस कर देना है इसको पलस में 59 कर देना है तो फोटो को कर लेते हैं सेर तो इसकेच बूक अप्लीकेशन में सेर कर लेते हैं फोटो को अब इसन अम्हेर वाले स्कीन पर किलिक करके ब्रस वाले एक्टिंग पर चले जाना है इसको आप डेख लेना फ्रांज अब अराम अराम 에स इसुछ अराम-अराम कीजिए सा जैसे मैं कर रहा है जात है आतर आप झाल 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 तो फ्रेंस स्मूथ हो रहा है ना देखिए HD quality में आज स्मूथ करके दिखा रहे हैं इसी टैप से आप लोग करिएगा ना तो स्मूथ HD quality से होगा तो फ्रेंस फुरा वीडियो बाच करिएगा तभी आप लोग इस टैप की एडिटिंग शीख पाईएगा तो फुरा वाच करने के लिए दूस्टों ठैंक यूँ अगर है मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जागे करते हैं